प्यारे बच्चों नमस्कार, मैं अनिल मौर्य AMMATHS TUTORIALS पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Complex Number के इस लेक्चर में। Complex Number बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप सभी के लिए। एक छोटे से टॉपिक पे हम बात कर रहे हैं कि Complex Number को a plus I B रूप में कैसे लिखेंगे। मतलब कहने का सेंस हुआ कि अगर Complex Number आपका फ्रैक्शन में दिया हुआ है, भिन्न में दिया हुआ है, तो उसको हमको a plus I B form में लिखना है। A plus I B it means कहने का सेंस ये है कि डिनोमिनेटर में जो Complex Number दिया है वो Complex Number डिनोमिनेटर में नहीं होना चाहिए, उसके अंदर रिप्लेस पर कोई भी नंबर आ जाए। तो इसी को हमको फोकस आउट करके इस पर फोकस करना है कि इस टाइप के क्वेश्चन को हम कैसे करने वाले हैं जनरली। तो आइए शुरू कर रहे हैं। वीडियो हेल्पफुल हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा, लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, जिससे और लोगों तक ये ज़्यादा से ज़्यादा पहुंचने में हेल्प हो और उनकी हेल्प हो सके। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसके बेसिक को समझेंगे कि A plus I B form को कैसे कन्वर्ट करते हैं। जब आप बेसिक समझ जाओगे तो बहुत ही आसानी से इस टाइप के क्वेश्चंस को कर पाओगे। तो पहले बेसिक को हम समझने का प्रयास करेंगे, आफ्टर फिर नेक्स्ट वर्क स्टार्ट होगा हमारा। तो आइए सबसे पहले बेसिक को समझते हैं। देखिए बेसिक कहने का सेंस हुआ कि अगर हमको बेसिक फाइंड आउट करना है स्टूडेंट्स, तो हम बेसिक कैसे समझ सकते हैं कि जैसा मान लीजिए कि अगर हम लेट करते हैं कि let z equal to x plus i y be a complex number, complex number, ठीक। हम कहने का सेंस मान लेंगे कि माना z equal to x plus i y एक सम्मिश्र संख्या है, इज मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हिंदी मीडियम के भी स्टूडेंट हैं उनके लिए हेल्पफुल होगा, सम्मिश्र संख्या है। तो हम क्या करते हैं, complex conjugate को फाइंड करते हैं। Complex conjugate, complex conjugate, ठीक है, इसको हम कहते हैं संयुग्मी। क्या कहते हैं हम, संयुग्मी। दैट इज क्लियर। इसको हम क्या कहते हैं, संयुग्मी है ये। तो जैसे ये संयुग्मी है, इट मीन्स complex conjugate को हम किससे डिनोट करते हैं, जेड बार से। और ये फाइंड आउट कैसे होता है, जो दिया हुआ Complex Number है उसमें आई को माइनस आई से हम रिप्लेस कर देते हैं। इट मीन्स कहने का कि आई को हम किससे रिप्लेस करेंगे, माइनस आई से। जैसे आई को माइनस आई से आप रिप्लेस करोगे तो ये आपका कॉम्प्लेक्स जो है फाइंड आउट हो जाएगा। तो यहाँ पर अगर इस वाले में हम माइनस आई से रिप्लेस कर दें तो बेसिकली आपका क्या रिजल्ट मिलेगा, देखिए इसमें आई से रिप्लेस करोगे आप तो x फिर माइनस आई वाई हो जाएगा। Complex conjugate हमको फाइंड आउट हो गया। सेकंड पॉइंट ऑफ व्यू है कि अब हमको इसकी ज़रूरत क्या है। अभी ये ज़रूरत मैं आपको समझाऊंगा कि क्या यहाँ पे नीड है। तो मान लीजिए इन दोनों का हम मल्टीपल कर देते हैं। देखिए जेड जेड बार, ठीक है, जेड जेड बार से मल्टीपल कर दीजिए तो एक्स प्लस आई वाई और यहाँ पर क्या आएगा आपका एक्स माइनस आई वाई, ठीक। तो अब इनका a plus b a minus b वाला फार्मूला लगाइए। दिस इज इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर कौन सा फार्मूला आप अप्लाई करोगे, a plus b और a minus b, this is the a square minus b square. अभी हम a प्लस आई बी के फॉर्म में नहीं आए, हम इसको बेसिक को समझने का प्रयास कर रहे हैं कि हमें a प्लस आई बी को जब की ज़रूरत है तो उसमें complex conjugate की ज़रूरत क्या है, संयुग्मी की क्या ज़रूरत है, उस पर हम यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं अभी। तो आइए देखते हैं। देखिए इस बेसिक कंसेप्ट ये हमारा, तो अगर हम इसको कहेंगे तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा, माइनस इस वाले पार्ट का करेंगे आई आई वाई का, तो यहाँ पे हो जाएगा I square and Y square. और आप सभी जानते हो कि आई स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है, माइनस। तो इस वाले पार्ट में अगर हम रख दें तो that is the x square plus, जो कि क्या आपका है, प्योरली रियल, रियल है। इट मीन्स कहने का ये वर्कआउट है हमारा कि यहाँ पर अगर हम उसके complex conjugate से मल्टीप्लाई कर दें तो वो प्योरली रियल में बदल जाएगा। समझ में आ गई बात कि complex conjugate से अगर हम जो Complex Number दिया हुआ है अगर उसमें हम मल्टीप्लाई करते हैं तो we can convert the purely real part, ठीक है, ये रियल पार्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो सेम पैटर्न को फॉलो करना है जो क्वेश्चन दिए हुए हमारे पास हैं उन पर। तो अब अभी चेक करेंगे ऑब्जेक्टिव पैटर्न लेकर के, उसके बाद आपको हम इस पर फोकस करेंगे। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक क्वेश्चन लेते हैं हम, ऐसे लिखा कि z is equal to one upon a plus I b, that is the question, a plus I b हमारे पास क्वेश्चन है। अब हमको क्या करना है, डिनोमिनेटर्स, देखिए ध्यान रखिएगा Conjugate, complex conjugate, तो डिनोमिनेटर का जो Conjugate है, संयुग्मी है, उससे हमको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है कि मल्टीप्लाइंग बाई Conjugate, ठीक है, complex conjugate of denominators in numerator and denominator, मतलब अंश और हर में डिनोमिनेटर हर के संयुग्मी से गुणा कर देते हैं। ये आपको कंसेप्ट याद रखना है हमेशा, each and every time, okay. तो अगर हम इसकी बात करेंगे तो a माइनस आई बी का जो complex conjugate होगा, संयुग्मी क्या हो जाएगा, a माइनस आई बी, ठीक, और हियर क्या हो जाएगा आपका a plus I b at it is, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे a माइनस आई, ठीक, दैट इज क्लियर। अब देखिए इसे numerator at it is a minus I b और डिनोमिनेटर्स में यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका a square minus I square b square, okay, that's clear, a minus I b and is here a square plus b square, because I square की वैल्यू माइनस वन होती है, इस प्लेस पे आप पुट कर दीजिए and we got the answers, okay. तो देखिए दैट इज इंपॉर्टेंट। अब यहाँ पर अगर हम इसको ईच एंड एवरी पार्ट्स को डिवाइड कर दें तो a upon a square plus b square minus I b upon a square plus b square, और ये किसकी वैल्यू हो गई अपॉन जेड ए प्लस, ओके, देखिए दैट इज क्लियर पॉइंट, अभी आपको ये क्लियर हो गया।
और ये क्या आपका, that is convert to A plus I B form, A plus I B form में ये कन्वर्ट हो गया। तो बेसिक आई थिंक आपको स्टूडेंट समझ में आ गया होगा कि हमारा ये बेसिक है, हमें complex conjugate की ज़रूरत क्या है। तो अब आपका जो रूल है, वर्किंग रूल क्या है, ए प्लस आई बी के लिए हमको क्या करना है, ठीक है। तो ए प्लस आई बी के लिए जो हमारा बेसिक रूल होगा, पहले हम उसको समझ लें, वर्किंग रूल को राइट अप कर लें, फिर आप अपने आप इसको कर पाओगे, ठीक है। That is the working rules. First एक ही रूल से simple, multiplying complex complex conjugate complex conjugate of numerator, complex conjugate of denominator, denominator in numerator and denominator, that is the multiply. मतलब कहने का सेंस यहाँ पे, इसको अगर हम हिंदी में लिख दें, दिस इज द, जो हिंदी हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए हेल्प हो जाएगा। हर के संयुग्मी से, संयुग्मी से अंश और हर में गुणा करने पर, ठीक, ये आपका बेसिक कंसेप्ट यही है। ए प्लस आई बी के लिए हम यही कंसेप्ट अप्लाई करेंगे, ठीक है। That is clear point. I think आपको ये कंसेप्ट आपको जब समझ में आ गया तो अब हम इस पर प्रॉब्लम को मॉडिफाई कर सकते हैं। सबसे पहले क्या करना है, जो भी Complex Number दिया है उसमें आपको जो डिनोमिनेटर है, हर है, उसकी संयुग्मी को फाइंड करना है, complex conjugate को फाइंड करना है। You can find the complex conjugate, then you can multiply. How to find the complex conjugate? The given complex number in denominators I multiply by minus I. जो डिनोमिनेटर्स में होगा उसमें आई को माइनस आई से आप बदल दीजिएगा, complex conjugate फाइंड आउट हो जाएगा। तो आइए तो फर्स्ट क्वेश्चन पे हम बात करते हैं, जो हमने यहाँ पर ऊपर क्वेश्चन लिया है। आई थिंक ये बेसिक कंसेप्ट समझ में आ गया। तो आइए this is the first two questions ले लेते हैं यहाँ पर, फिर आफ्टर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे हम। देखिए that is here.
फर्स्ट, फर्स्ट वाले क्वेश्चन पे बात करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमारे पास कुछ भी वर्क बहुत आ, बड़ा वर्क नहीं है, that is your one plus I upon one minus I, ठीक। तो व्हाट वी गेट, सबसे पहले करना क्या है, डिनोमीटर में, डिनोमीटर में वन माइनस आई है, तो वन माइनस आई का complex conjugate क्या फाइंड आउट होगा, वन माइनस आई का complex conjugate होगा वन प्लस आई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर इस वाले में आई को हम रिप्लेस करेंगे माइनस आई से, तो हर जो डिनोमिनेटर्स में है इसके complex conjugate क्या आ जाएगा, वन प्लस आई। तो वन प्लस आई से न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो one plus I one upon one minus I तो एट इट इज रहेगा इन टू। अब देखिए इन टू में डिनोमिनेटर का complex conjugate लेना है तो वन प्लस आई हो जाएगा, और here this is also one plus I multiple. बस अब इसी को सिंप्लीफाई कर लीजिए आप, दिस इज द बेसिक रिजल्ट। तो न्यूमरेटर में क्या हो जाएगा, one plus I, one plus I whole square, और डिनोमिनेटर्स में अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन का स्क्वायर माइनस आई का square, that is the A plus B और ए माइनस बी वाला फार्मूला लगा दीजिए आप। तो ए प्लस बी और ए माइनस बी, न्यूमरेटर को हम जैसे ओपन करेंगे ए प्लस बी का फार्मूला, ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो A square plus B square I का स्क्वायर वन का square plus two A B मतलब टू आई सिंपल, और डिनोमिनेटर्स में वन माइनस और फिर माइनस वन। क्यों, आई की वैल्यू क्या होती है, माइनस वन होती है, आई स्क्वायर की वैल्यू। हियर न्यूमरेटर को सॉल्व करिए, देखिए one minus one plus two I, और डिनोमिनेटर्स में here one plus one, this is one one cancel, is two I upon two, two two cancel, so replace is the I मिल गया, ठीक। अब इस आई को हम लिख सकते हैं जीरो प्लस आई, और ये आपका हो गया A plus I B form, ठीक, where, where A is equal to zero and B equal to one, this I का कोफिशिएंट हो जाएगा one plus I upon one minus, ठीक, दैट इज द कन्वर्ट। तो ये एक बेसिक फंडामेंटल है स्टूडेंट्स, इसको हम जैसे कर सकते हैं। आइए सेकंड वाले क्वेश्चन पे बात करते हैं, जो हमारे पास सेकंड क्वेश्चन है क्या है, सेवन प्लस फाइव आई, ठीक, एंड डिनोमिनेटर्स में है three minus two I, okay, that is the important points. अब इसके संयुग्मी को हमको लिखना है, तो डिनोमिनेटर में जो प्रेजेंट है थ्री माइनस टू आई, तो थ्री माइनस टू आई का जो संयुग्मी होगा, complex conjugate होगा बेटा, क्या होगा, थ्री आई को रिप्लेस जैसे करोगे माइनस आई से तो क्या मिल जाएगा, थ्री माइनस टू आई मिल जाएगा। माइनस को करेंगे तो माइनस वाला जो होगा वो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, तो थ्री प्लस टू आई क्या होगा, डिनोमिनेटर में जो प्रेजेंट है उसका संयुग्मी हो जाएगा। ओके, दैट्स क्लियर। तो ये basic concept है आपके लिए, बहुत छोटे से प्रॉब्लम है बट इंपॉर्टेंट है। तो सेवन प्लस फाइव आई यहाँ पे और थ्री माइनस टू आई, ओके, ये हो गया इनटू। अब इनके संयुग्मी से मल्टीपल करना है हमको, तो संयुग्मी होगा थ्री माइनस टू आई का, यहाँ पे हो जाएगा थ्री प्लस टू आई यहाँ पे, और डिनोमिनेटर में भी सेम थ्री प्लस, ये आपकी संयुग्मी हो गई। अब इसको आप सिंप्लीफिकेशन करिए, मल्टीपल करिए और रिजल्ट अपने आप मिलेगा सेवन प्लस फाइव आई और थ्री प्लस टू आई, इसको रीअरेंज करके लिख लेते हैं three minus two i and three plus two i, ठीक, दैट इज द इम्पोर्टेंट. अब इसको आप आसानी से इसको लिख सकते हो, इज द basic concept के साथ समझने का प्रयास करें हम। तो अब मल्टीपल करना है आपको, ध्यान से मल्टीपल करिएगा। सेवन का पहले थ्री में, सभी टर्म में आपस में करेंगे तो सेवन का थ्री में करेंगे तो सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, फिर सेवन का टू आई में करेंगे तो कितना आ जाएगा फोर्टीन आई। फिर अब इस फाइव का, फाइव का मल्टीपल थ्री में करेंगे तो कितना आएगा फिफ्टीन आई। फिर नेक्स्ट फिफ्टीन का इसमें करेंगे तो कितना आ जाएगा प्लस फाइव टू ज़ा टेन, टेन आई स्क्वायर। और फिर हियर जो आपका डिनोमिनेटर्स में है थ्री का square minus A minus B और ए प्लस बी का फार्मूला होल स्क्वायर, तो three i minus two i whole square, a square plus a square minus b square वाला कंसेप्ट। अब सिंप्लीफाई करिए आप, ट्वेंटी वन प्लस आई आई को ऐड कर दिया हमने तो आई I add हो जाएगा तो twenty nine i, okay. Next ten i square की वैल्यूज, तो आई स्क्वायर की वैल्यू होती है माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन रख दीजिए, that is important. Here i square is equal to minus one, ये फार्मूला आपका वैल्यूज। नाइन प्लस यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसको माइनस कर लीजिए, माइनस और फोर आई स्क्वायर। अगेन अब आई स्क्वायर की वैल्यू हमारे पास माइनस वन होती है तो डिनोमिनेटर प्लस हो जाएगा। अब देखिए इन दोनों को सॉल्व करिए, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन और यहाँ पे माइनस टेन हो जाएगा। या एक बार और लिख लेते हैं, twenty one plus twenty nine i minus ten और divided by nine plus four हो जाएगा आपका, क्योंकि अब इसको इसको ऐड कर लीजिए तो कितना आ जाएगा हमारे पास eleven plus twenty nine i और divided by thirteen, okay, twenty nine eleven upon thirteen the basic. अब जैसे ये बेसिक हो गया तो अब इसको सिंपली क्या करना है, आपको डिवाइड कर देना है। देखिए this is important, eleven upon thirteen plus twenty nine upon thirteen i, ठीक, और यही आपका रिक्वायर्ड्स हो गया जो फार्मूला हमारे पास है question three, seven plus five i upon three minus, तो आपका ये a plus I B form हो गया। This is the a plus I B form where a is equal to क्या आपका eleven upon thirteen and b is equal to क्या हो जाएगा आपका twenty nine upon, that is clear. तो ये इस टाइप के क्वेश्चन ही आपको आगे करने के लिए वर्कआउट करते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस को हम ऐसे ही कर पाएंगे स्टूडेंट। तो हमेशा आपको फोकस क्या करना है, जब आपको अगर a plus आई बी में कन्वर्ट करना है तो पहला फोकस आपका है कि डिनोमिनेटर से जो है, डिनोमिनेटर का जो complex conjugate है या संयुग्मी है उससे आपको मल्टीपल करना है। ओके, न्यूमरेटर एंड डिनोमिनेटर। आइए जो नेक्स्ट क्वेश्चन लिया है उस पर बात करते हैं। जो हमारे पास है next question, question number three four ले लेते हैं, फिर फाइव एंड सिक्स। तो यहाँ पर आते हैं थ्री एंड फोर की बात हम जैसे करेंगे, क्या गया कर्सर हमारा, आइए that is the important. ठीक, देखिए थ्री एंड फोर की बात करते हैं, ये आपका रीअरेंज हो गया, this is the three plus four i. तो पहले थर्ड की बात करते हैं, third two plus three i whole square upon minus ठीक। अब देखिए इस क्वेश्चन में हम करेंगे क्या, सबसे पहला मेन मुद्दा है कि इस पॉइंट में क्वेश्चन में करना क्या है। यहाँ देखिए सबसे पहले न्यूमरेटर में जो दिख रहा है वो स्क्वायर दिख रहा है, वर्ग दिख रहा है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, उस वर्ग को सॉल्व करना है। उसके बाद फिर हम डिनोमिनेटर जो हर की संयुग्मी होगी, जो complex conjugate होगा, उससे मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके क्लियर। तो सबसे पहले क्या करना है आपको, न्यूमरेटर को सॉल्व करना है, जो पावर है ना उसको लीनियर में बदल देना है। तो सिंपल है, a plus B का दिख रहा है, a plus B का होल स्क्वायर कर दीजिए आप यहाँ पे और जनरली कैलकुलेट कर लीजिए। तो देखिए जैसे simple basic fundamental, a plus B का होल स्क्वायर क्या, ए स्क्वायर मतलब two square plus three i का whole square b square plus two a b मतलब two into two into three i. ठीक, this is the formula. फार्मूलों का जो वर्क है ना स्टूडेंट्स, फार्मूले आपको याद होने चाहिए। This is the a plus b whole square, a square plus b square plus two a b, और जो डिनोमिनेटर्स में है इसको एट it is रखिए अभी फाइव माइनस। ठीक, आगे आते हैं फोर, यहाँ हो जाएगा plus nine i square and plus two two ज़ा फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व आई, ठीक, और divided by five minus next. अब देखिए इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस वन, तो फोर माइनस नाइन हो जाएगा plus twelve i and is here five minus.
Next calculation minus five, तो minus five plus twelve i और डिवाइडेड बाई फाइव माइनस, ठीक। अब क्या करना है, मल्टीप्लाइंग हर डिनोमिनेटर, हर की जो संयुग्मी है उससे आपको मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो जो डिनोमिनेटर की संयुग्मी है उसको मल्टीप्लाई करेंगे अब। तो बेसिक हमारा हर की संयुग्मी क्या होगी, ये आप समझिए कि हर की संयुग्मी हमारे पास क्या हो सकती है, तो minus five plus twelve i ये एंड डिनोमिनेटर से फाइव माइनस आई, ठीक, इंटू। अब डिनोमिनेटर में हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर मतलब जो डिनोमिनेटर की संयुग्मी को फाइंड करना है, तो आई को क्या करेंगे हम माइनस आई से बदलेंगे, तो फाइव माइनस आई है तो क्या हो जाएगा वो फाइव प्लस आई में कन्वर्ट हो जाएगा, सिंपल प्लस आई में कन्वर्ट होगा तो प्लस आई में कन्वर्ट हो जाएगा, उसकी वो संयुग्मी हो जाएगी, सिंपल सी बात है। तो बहुत बेसिक सा लॉजिक है यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा फाइव प्लस आई और डिनोमिनेटर में इज आल्सो फाइव प्लस। अब आपको इसको मल्टीपल करना है, तो फाइव का इसमें मल्टीपल करेंगे फाइव में तो माइनस हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, फिर माइनस फाइव का यहाँ पे करेंगे तो माइनस फाइव आई, फिर ट्वेल्व का करेंगे तो प्लस सिक्सटी आई हो जाएगा, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, और फिर माइनस यहाँ पे प्लस करेंगे तो ट्वेल्व आई स्क्वायर, डिनोमिनेटर्स में यहाँ पे हो जाएगा फाइव का स्क्वायर माइनस आई का स्क्वायर। ओके, अब देखिए माइनस ट्वेंटी फाइव माइनस और इसको सिंप्लीफाई कर लिए तो प्लस हो जाएगा फिफ्टी फाइव आई, एंड यहाँ पर इसको हम सिंप्लीफाई कर लें तो ट्वेल्व का है तो प्लस ट्वेल्व और माइनस वन, और here is a twenty five और माइनस और फिर माइनस वन, इसकी आई स्क्वायर की वैल्यूज, आई स्क्वायर की वैल्यू होगी माइनस वन। अब इनको सॉल्व कर लीजिए, माइनस ट्वेंटी फाइव और माइनस ट्वेल्व तो minus thirty seven plus fifty five i और यहाँ पर हो जाएगा ये ट्वेंटी सिक्स, ठीक है। तो अब देखिए कैलकुलेशन, यहाँ पर minus thirty seven upon twenty six plus fifty five upon twenty six, ठीक, that is the calculation, is the most important है कि आप कैलकुलेशन में कहीं मिस्टेक ना करें। कैलकुलेशन को बहुत ही बारीक से चेक करना होगा, प्लस माइनस को आपको केयर करते हुए वर्क करना, ठीक है। ध्यान में आ रहा है आपको, समझ में आ रहा होगा पॉइंट। तो इसको एक बार हम और मिस कर लेंगे, थोड़ा अलग है, तो इसको एक बार और चेक करने की कोशिश करते हैं कि हमारा कैलकुलेशन सही है कि नहीं। Two a square plus b square plus two a b, ठीक है, तो हो गया। आई स्क्वायर की वैल्यू माइनस नाइन माइनस वन रखे, फोर माइनस नाइन और ट्वेल्व आई, टू टू ज़ा फोर, थ्री ज़ा ट्वेल्व आई, और five minus five plus twelve i, okay that's clear. यहाँ पर इसके संयुग्मी से मल्टीपल कर दिए, नो प्रॉब्लम। माइनस फाइव का मल्टीपल कर दिए माइनस ट्वेंटी फाइव, फिर माइनस फाइव आई, फिर ट्वेल्व फाइव या sixty plus twelve five square. Okay, that is clear, मतलब ठीक है, आंसर आपका हमारा सही है। तो इसी तरह से हम इस टाइप के क्वेश्चन को कर पाएंगे। आइए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास थ्री फोर जो है, कह रहा है कि one upon three plus four i है, इसका करना है। तो इसकी संयुग्मी, इसके हर के संयुग्मी क्या हो जाएगी, थ्री माइनस फोर आई, और this is important, three plus four i and three minus three minus four i. संयुग्मी से मल्टीपल कर दिया हम लोगों ने। अब इसकी संयुग्मी आपको जैसे पता चल गई तो अब आसानी से इसको आप कर सकते हो, थ्री माइनस फोर आई और यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री का स्क्वायर माइनस थ्री का square and this is the four i whole square, तो थ्री माइनस फोर आई और यहाँ पर नाइन माइनस फोर का स्क्वायर इंटू आई स्क्वायर। अब इसको कैलकुलेट कर लो आप, बेसिक रिजल्ट क्या मिलेगा, थ्री माइनस फोर आई यहाँ पे हो जाएगा नाइन और प्लस सिक्सटीन, क्योंकि आई स्क्वायर की वैल्यू कितनी होती है, आई स्क्वायर जो हमारे पास है माइनस वन है, क्लियर। अब इसको डिवाइड कर दिया, थ्री और सोलह नौ पच्चीस हो जाएगा, थ्री प्लस ट्वेंटी फाइव हो गया और यहाँ पे minus four upon twenty five i. तो ये इसकी संयुग्मी हो गई और यही आपका हमारा क्या requires A plus I B form है, ठीक है, A plus I B form, जहाँ ए भी रियल है बी भी रियल है, दोनों वास्तविक हो गए, डिनोमिनेटर से कॉम्प्लेक्स खत्म। आइए जो नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर की बात करते हैं, जो हमारे पास फाइव नंबर्स है ये लिया है, तो इस वाले पार्ट को करेंगे, ये ऑलरेडी होमवर्क आपको दिया हुआ है तो आप इसको ट्राई ज़रूर करिएगा सिक्स नंबर्स, और मुझे आंसर कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश करिएगा। आइए द बेसिक है, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है, तो जिसको हमको करना है तो हम इसको करेंगे। The logical point of view से बहुत तरीके हो सकते हैं इसको करने का, लेकिन हमारा जो बेसिक तरीका है उसी से हम करने वाले हैं। देखिए इसको क्या करना है, इस तरह से one plus i and one minus i, no problem, हमको इसी में मल्टीपल कर देना है जो डिनोमिनेटर की संयुग्मी होगी। तो डिनोमिनेटर की संयुग्मी क्या होगी, जो रूट है तो उसको डरिए नहीं, स्क्वायर रूट है तो आप इसको डरने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल जो बेसिक तरीकों से हम इसको कर रहे हैं उसी तरीके से इसको करना है। बेसिक तरीका क्या, जो डिनोमिनेटर में है उसके complex conjugate से मल्टीप्लाई करना। तो डिनोमिनेटर में क्या है, वन माइनस आई है, वन प्लस आई जाएगा डिनोमिनेटर का complex conjugate, और वन प्लस आई से मल्टीपल कर दीजिए, we get the answer, is the basic. आइए तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन प्लस आई से मल्टीपल हो गया और डिनोमिनेटर में भी वन प्लस।
अब फिर से इसको हम कैलकुलेट अगर करते हैं, देखिए ये वन प्लस आई का whole square, one plus i का होल स्क्वायर और डिनोमिनेटर में हो जाएगा आपका वन का स्क्वायर माइनस। अब ये दो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर्स में है तो इनको आप अलग अलग राइट अप कर सकते हो स्क्वायर रूट में, ऐसे one plus i whole square और here under root में वन का स्क्वायर तो है ही, माइनस आई स्क्वायर के जगह पे माइनस वन राइट कर। देखिए अगर इसको कैलकुलेट करते हैं, स्क्वायर रूट कैंसिल हो, स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा तो वन प्लस आई बचेगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपको one plus one, this is root two. ये वैल्यूज हो गई one upon root two plus one upon root two और this is the A plus A B form, ठीक है, A plus I B form, A equal to one upon root two और B equal to one upon root, that is the important. तो इज द बेसिक छोटे छोटे प्रॉब्लम्स जिनका हम यूज करके डायरेक्टली इस तरह के क्वेश्चन को कर पाए। तो सिक्स क्वेश्चन जो है आप होमवर्क में है, आप उसको ज़रूर मुझे आंसर बताइएगा कि क्या होगा उसका answer. Okay, so take care, thank you, bye bye, जय हिंद।